आप देखरें एक और एक ग्यारा, मैं हूँ आपके साथ नव्जूत रंधावा, मेरे साथ है मिनाक्षी, खबर है मुसल्मानों से जुड़ी क्योंकि उन पर राजनीती चलती जा रही है, मुसल्मानों पर राजनीती की नई सीरीज अब शुरू हो गए, राश्ट्रपती मुसल्मानों को जान बूच कर पिछड़े पन के अंदेरे में धकेलने कारोप लगाया और इसके लिए उन्होंने जो तरक रखा, उससे कॉंग्रेस लाजवाब हो गई पहला मौका मिला और मोदी ने शाबानों केस का जिक्र कर कॉंग्रेस को आईना दिखा दिया राष्टुपती के अभी भाषण पर चर्चा का जवाब देते देते मोदी ने देश को फिर दिखाया कि कॉंग्रेस किस हद तक मुसल्मानों के तुष्टिकरन की मुरीद रही है मोधी ने आरिफ मुहम्मद खान का जिक्र किया उन्हें आरिफ खान का जिन्होंने शाहबानो केस में मतभेद के चलते कॉंग्रिस को अलविदा कह दिया था शाहबानो केस में राजिव गांदी सरकार ने कानून बना कर सुप्रीम कूर्ट के फैसले को निरस्त किया आरिफ खान ने पार्टी के फैसले की मुखालफत की थी आज 27 साल बार मोधी ने आरिफ खान को आगे कर कॉंग्रिस को फिर कट घरे में खड़ा किया पी-म ने जो कुछ कहा उसे आरिफ भी सच बता रहे हैं एक 86 की जो घटना है जो से बहुत महत्पूर्ण वाना जाता है शावानों के इसको और नर्सिमा राओ जी न आकर मुझसे कहा कि अब तो शावानों ने अपना इस्टांस बदल लिया तो उस वक्त उन्होंने मुझसे कहा था कि हम मुसल्मानों के सोशल रिफॉर्मर नहीं है अगर वो गठर में पढ़े रहना चाहते हैं तो पढ़े रहने तो तुम कही के लिए स्टीफा दे रहो ये उनका कहनेगा वोटर समझो उनको तुम कोई मुझसे कह रहे थे वो के कॉंग्रेस पार्टी रिफॉर्मर नहीं है तो जो कहानी अतीत के पन्नों में दफन हो गई थी उन्हें मोदी ने फिर से खोल दिया मुसल्मान फिर से राजनितिक विमर्ष के केंदर में आ गए हैं शायद बीजेपी ये साबित करना चाहती है कि मुसल्मानों की सच्ची हिमायती पार्टी वही है वही है जो तीन तलाग जैसे सामाजिक बेडियों से मुसल्मानों को आजादे दिलाएगी वही है जो मुसल्मानों की सेहत, शक्षा जैसे मुद्दों पर गंभीरता से काम करेगी इसलिए आरिव खान का जिक्र हो रहा है आज तक भी रोगा आज पर गंभीरता से काम करेगी